हेलो फ्रेंड्स, मैं संगीता अग्रवाल भोजन पोटली से। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं राजस्थानी बाटी और चूरमा। तो बनाते हैं बाटी। बाटी के लिए 2 कप आटा ले लीजिए और उसमें आधा कप सूजी, टेस्ट के हिसाब से नमक और 1 चम्मच अजवाइन थोड़ा क्रश करके मिक्स कर दीजिए। अब इसमें मोयन के लिए आधा कप घी मिलाइए और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। दाल बाटी चूरमा एक राजस्थान की बहुत फेमस डिश है जो ऑल ओवर इंडिया बहुत पसंद की जाती है और इंडिया से बाहर भी। तो ये देखिए, हमें आटे का ये टेक्सचर चाहिए, इसका मतलब मोयन परफेक्ट है। अब पानी की सहायता से हमें मीडियम सॉफ्ट आटा लगाना है, चपाती से थोड़ा हार्ड। और इस आटे को सेट करने के लिए हाफ एन आवर के लिए छोड़ दीजिए। आधा घंटा हो गया है, हमारा आटा बिल्कुल सेट हो गया है। अब हम इसकी छोटी-छोटी लोइयां बना लेंगे। आज मैं ये बाटी अप्पे पैन में बना रही हूँ। आप इसे कुकर, कढ़ाई, ओवन, तंदूर किसी में भी बना सकते हैं। अप्पे पैन में ही बहुत जल्दी और बहुत इजीली बन जाती हैं। तो हमें क्या करना है, लोई बना ली, उसको गोल कर लिया और उसमें बटर नाइफ़ की सहायता से क्रॉस बना लिया। क्रॉस हम इसलिए बनाते हैं ताकि बाटी हमारी अंदर तक सिक जाए। आप ये क्रॉस हाथ से भी बना सकते हैं, मैं दिखाती हूँ आपको। मुझे थोड़ा बटर नाइफ़ से ईजी लगता है। तो हमारा अप्पे पैन गर्म हो गया है, बाटी भी तैयार हो गई है। इसमें हमने थोड़ा घी लगा लिया और सारी बाटीज़ को इसमें रख दिया है। बाटीज़ को एक तरफ से सिकने में 4 से 5 मिनट लगते हैं। बीच में एक बार चेक कर लीजिए। 4 से 5 मिनट बाद देखिए पलट के आपकी बाटी एक तरफ से गोल्डन ब्राउन हो गई है। सारी बाटी पलट दीजिए। फिर घी थोड़ा सा इस पर डालिए और दोबारा से ढक के 4 से 5 मिनट के लिए रख दीजिए। हमारी बाटी बिल्कुल तैयार है। अब हमने एक बाउल में आधा कप घी गर्म कर लिया है और उसमें इस बाटी को हम डिप कर रहे हैं। 1 मिनट के लिए बाटी को डिप करके रखिए और फिर इसे इसमें से निकाल के प्लेट में लगा लीजिए। तो आपकी बाटी तैयार है। इसे आप वैसे भी खा सकते हैं और चूरमा दाल के साथ तो टेस्ट बहुत ही परफेक्ट है। तो अब चलते हैं हम अपने चूरमा की तरफ। चूरमा बनाने के लिए मैंने बाटी का ही यूज़ किया है। इसके लिए मैंने 5 से 6 बाटीज़ को ठंडा कर लिया और उन्हें मिक्सी में पीस लिया, ग्राइंडर में। हल्का सा ही पीसना होता है, ये बिल्कुल पेस्ट नहीं होता। उसके बाद मैं चूरमे को ड्राई रोस्ट करूँगी। आप चाहें तो इसे घी में भी बना सकते हैं। फ्रेंड्स, हमारी सारी रेसिपीज़ के इंग्रेडिएंट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो आप वहाँ पर चेक कर सकते हैं किसी भी रेसिपीज़ के। अब देखिए, मैंने लो गैस पे इसको रोस्ट किया है, ड्राई रोस्ट, और बिल्कुल हल्का हल्का बीच बीच में इसको चलाते रहिए। चूरमा सिक गया है। अब हमने इसे ठंडा होना रख दिया। ठंडा हो गया है तो इसमें 2 टेबल स्पून आप पाउडर्ड शुगर, बूरा या पिघला हुआ गुड़ भी मिला सकते हैं अपने टेस्ट से। अब इसमें कटे हुए ड्राई फ्रूट्स, बादाम, काजू, पिस्ता, किशमिश, जो भी आपको पसंद हो मिक्स कीजिए। तो बनाइए बाटी और चूरमा और अपनी राय हमें ज़रूर बताइए। Thank you.